देश के कौने कौने से लोगों ने भारत में चीतों के लोपने पर खुश्या जाताई है 130 करोड भारतवाजी खुश है, गर्वा से भरे है यह हैं भारत का प्रकूति प्रेग इस बारे में लोगों का एक कौमन सवाल यही है कि मुदी जी हमें चीतों को देखने का अवसर कब मिलेगा साथियों एक टास्क फोर्स बनी है यह टास्क फोर्स चीतों की मॉनिटरिंग करेगी और यह देखेगी कि यहां के माहोल में वो कितने घुल मिल पाए है इसी आधार पर कुछ महने बाद कोई निलने लिया जाएगा और तब आप चीतों को देख पाएंगे लेकिन तब तक मैं आप सबको कुछ-कुछ काम सोब रहा हूँ इसके लिए माय गौग के प्रेट्वर्म पर एक competition आयुजित किया जाएगा जिसमें लोगों से मैं कुछ चीजें शेयर करने का आगर ख़रता हूँ चीतों को लेकर जो हम अभ्यान चला रहे हैं आफिर उस अभ्यान का नाम क्या होना चाहिए क्या हम इन सभी चीतों के नामकरण के बारे में भी सोच सकते हैं कि इन में से हरे को किस नाम से बुलाए जाए वैसे ये नामकरन अगर traditional हो तो काफी अच्छा रहेगा क्योंकि अपने समाज और संस्कृती परंपरा और विरासत से जूड़ी हुई कोई भी चीज हमें सहज ही अपनी और आकरशित करती है यही नहीं आप ये भी बताएं आखिर इंसानों को एनिमर्स के साथ कैसे बिहेव करना शोईए हमारी fundamental duties में भी तो respect for animals पर जोड़ दिया गया है मेरी आप सभी से अपील है कि आप इस competition में जरूर भाग लीजिए क्या पता इनाम स्वरू चीते देखने का पहला आउसर आपको ही मिल जाए